गंडी के अच्छी बढ़वार इवं मुत्पादन के लिए जरूरी है नपी के माइक्रो न्यूट्रेंस इमडा क्लोरोटो प्रिड का दो इस्प्रे पारली कंपनी अपने के सानों से गंडी के अच्छी बढ़वार के लिए विशेश अनुरोट फसल पर इस्प्रे के लिए किया कंपनी के अशुशियेट मुखी गन्या प्रबंदक संजीव राठी द्वारा पदम पिछोरा निवासी यादव पुर मटेहिया मरोचा बिलास पुर खेरा बजार सिंग्रू अचौलिया दहूरा खपुरवा शेत्र का ब्रमड किया ब्रमड के दुरान उपस्तित किसानों को दो इस्प्रे कम से कम 15 दिन के अंतराल पर करने की सलह दी उन्होंने कहा कि फसल की बढ़वार अच्छी हो फसल पर किसी प्रकार का कोई केड़े या बीमारी का प्रकोब ना हो इसके लिए इस्प्रे जरूरी है काफी किसान इस्प पर पारले दे रही है इसका फाइदा अधिक सेधिक किसान ले आने वाला समय तरल उर्वरक का प्रती एकड इस्प्रे में एन पी के 0,524 दो किलो पारले एमिनोस तरल एक लीटर इमडा क्लोरोजोप्रेड 100 मिली लीटर हेकसा स्टोप 100 ग्राम को 250 लीटर पानी में गोल बन पान्सो कुंटल हो बैक पारले और्गेनिक बोटाश पहले लाइन में डाले और फिर मेट्टी पावर वीजर या कुदाल से चड़ा दे इस अफसर पर काफी संक्या में किसान एबम चीने मिल के आने अधिकारी गड़ रूचिन अखंड सुबेदार उपस्तित रहे दाता सुनील कुमार गुप्ता की रिपोर्ट